Hello guys, so this is Manjeet. Guys, आज के वीडियो में हम लोग लोक पुरुष साम्य सिद्धांत के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने और सारे सिद्धांत, पंचमहाभूतसिद्धान्त, त्रिदोषसिद्धान्त, षड् रस सिद्धान्त और धातुपोषण सिद्धान्त आदि सिद्धांतों के बारे में पढ़ा। इसमें आज के वीडियो में हम लोकपुरूष साम्य सिध्दांत के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसमें बताया गया कि जो लोक है और पुरुष है इसमें क्या क्या समानता देखने को मिलती है। तो आज चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहले लोकपुरूष साम्य सिध्दांत के बारे में। इसमें सबसे पहले बताया गया कि यावंतो ही लोके मूर्ति मिलतो भाव विशेष तावंत पुरुष यावंत पुरुष तावंतो लोके ही। मतलब ये बोला गया कि पुरुष लोक में पुरुष लोक जगत के स्वरूप वाला होता है। मतलब जो पुरुष है वो लोक, मतलब जो पूरा वर्ल्ड है उसके स्वरूप का होता है। मतलब दोनों में सिमिलैरिटीज बहुत होती हैं। लोक में जितने मूर्तिमान भाव है, मतलब जितने भी क्रियाएं लोक में होते उतने ही भाव विशेष पुरुष में भी होते हैं। मतलब उतने ही क्रियाएं या फिर उतने ही चलनात्मक दृष्टि हमें पुरुष में भी देखने को मिलते हैं। और जितने भाव पुरुष में होते हैं उतने ही भाव लोक में पाए जाते हैं। तो इस, इस सिमिलरिटी देखे जाते हैं कि जितने भाव हमारे पुरुष में है उतने ही लोक में है, और लोक में जो जो चीजें पाई जाती है वो पुरुष में भी पाई जाते हैं। ठीक है, लोक पुरुष साम्य सिद्धांत के कुछ उदाहरण देखे जाते हैं। जैसे लोकगत भाव में जो पृथ्वी है उसके अनुसार पुरुष भावगत भाव में मूर्ति है, उसके अनुसार आपके जगह पे शरीर में पुरुष में क्लेद है, अग्नि के स्थान पे पुरुष में संताप है, वायु के स्थान पे पुरुष में प्राण है, आकाश के स्थान पे पुरुष में क्षुद्र समूह है, उसके बाद ब्रह्मा के जगह पे अंतरात्मा है, इंद्र के जगह पे अहंकार है, सूर्य के जगह पे आतान कर्म आदि है, रुद्र तो जो रोष है वो पुरुष भाव है, सोम लोक भाव है तथा प्रसाद जो प्रसन्नता है, सोम क्या है आ, शीतलता का प्रतीक है, उसी अनुसार जो प्रसन्नता है वो भी शीतलता का प्रतीक होने के कारण इनमें साम्य भाव बताया गया। उसी प्रकार वसु जो है वो भी सुख का भाव है। उसी के बाद अश्वनी कुमार जो है कांति के साथ बताए गए हैं। उसके बाद जो विश्व देवता है सभी इंद्रिय, क्योंकि विश्व देवता पूरे विश्व के कार्यशीलता में मदद करते हैं, उसी प्रकार इंद्रिय जो है वो शरीर के सभी कार्य या प्रचेष्टाओं में सहायता करते हैं। तम गुण जो है वो मोह के साथ साम्य भाव से रहता है। ज्योति जो है वो ज्ञान के साथ है तथा सृष्टि जो है गर्भाधान की, क्योंकि सृष्टि क्या है, सृष्टि एक प्रकार से नई रचना, उसी तरह गर्भाधान भी नई रचना का स्रोत है। ठीक है, उसके बाद कृत युग को बाल्य अवस्था माना गया है क्योंकि ये सबसे प्रथम युग है। उसके बाद त्रेता युग को युवावस्था, द्वापर युग को वृद्ध अवस्था तथा कलयुग को रोगावस्था एंड युगांत को मरण। इस प्रकार से जो लोक है तथा जो पुरुष है इनमें साम्यता बताई गई है, ठीक है। अब लोक पुरुष साम्य सिद्धांत का प्रयोजन क्या है, मतलब इसके बारे में हम क्यों पढ़ना चाहिए। तो जो लोक पुरुष साम्य सिद्धांत का प्रयोजन है वो बताते हुए आत्रेय क्या कहते हैं कि जो लोक को अपने में और अपने को लोक में समान रूप से देखने से सत्य बुद्धि उत्पन्न होती है। जब हम अपने आप को लोक से तथा लोक को अपने आप से कंपेयर करते हैं या फिर उन दोनों में समानता देखते हैं तो संपूर्ण जगत को अपने से देखने से हमें यह ज्ञात होता है कि जो हमारे सुख दुख है कि उसके कर्ता हम स्वयं हैं, अन्य कोई नहीं। मतलब जो हमें सुख दुख आदि कर्म मिल रहा है, कर्म के फल हम भोग रहे हैं, उसका कर्ता कोई और नहीं, ये हमारे ही कर्मों का फल है, ठीक है। तो यही हमें लोक पुरुष साम्य सिद्धांत से सीखने को मिलता है कि जो चीजें हो रही है वो हमारे ही कर्मों के कारण हो रही है और इसका कर्ता कोई और नहीं, हम स्वयं हैं। इसके बाद देखते हैं व्याधि रूपति सिद्धांत के बारे में। तो व्याधि रूपति सिद्धांत में बताया गया है कि जो व्याधि रूपति सिद्धांत का वर्णन चरक संहिता के विमान स्थान में प्राप्त होता है। इसमें बताया गया है कि जो व्याधित पुरुष होता है उसके दो प्रकार होते हैं, एक गुरु व्याधित पुरुष तथा एक लघु व्याधित पुरुष, ठीक है। तो व्याधि रूपित मतलब कि व्याधि के रूप किस प्रकार दिख रहे हैं पुरुष में, उसके हिसाब से जो व्याधि तो पुरुष है उसको दो भागों में बांटा गया, एक गुरु व्याधित और एक लघु व्याधित। तो गुरु व्याधित क्या होता है, तो कुछ व्यक्ति क्या है बड़ी व्याधि से ग्रस्त होते हैं, ठीक है, बड़ी व्याधि से ग्रस्त होते हैं, परंतु मन बल और शरीर के उत्तम भावों से युक्त होने के कारण छोटी व्याधि से ग्रस्त हैं, ऐसा प्रतीति होता है, इसी कारण ये गुरु व्याधित कहते हैं, ठीक है। उसके बाद लघु व्याधित क्या है, कुछ व्यक्ति छोटी व्याधि से ग्रस्त होते हैं परंतु मन बल और शरीर के हीन भाव से युक्त होने के कारण बड़ी व्याधि से ग्रस्त होना ऐसा प्रतीत होता है, ऐसे व्यक्ति को लघु व्याधित कहते हैं। मतलब बेसिकली हो क्या, गुरु व्याधित में व्याधि तो गुरु है लेकिन उनका बल अच्छा होने के कारण शरीर का हमें उसको छोटा व्याधि ग्रस्त है ऐसा प्रतीत होता है। और वही लघु व्याधित में क्या है, व्याधि छोटी है लेकिन शरीर का बल आदि हीन होने के कारण हमें व्याधि बड़ी लगती है, इस ऐसा हमें प्रतीत होता है, तो इसको लघु व्याधित कहते हैं। तो व्याधि रूपे सिद्धांत का प्रयोजन क्या है, अब इस व्याधि रूपे जो सिद्धांत है इसे हमें क्यों पढ़ना चाहिए। तो अज्ञानी वैद्य क्या करेगा, या फिर अज्ञानी वैद्य जो गुरु है, अज्ञानी वैद्य जो है वो क्या करेगा, गुरु व्याधित को लघु व्याधि समझकर वो क्या मृदु संशोधन देते हुए दोषों को और अधिक बढ़ा देते हैं। अगर उसे पता नहीं रहेगा वो शरीर का बल या फिर मन, मन और शरीर के उत्तम भाव होने के कारण वो समझ नहीं पा रहा है कि ये गुरु व्याधि या फिर गुरु व्याधि है, और उसकी वो लघु व्याधि की से ग्रस्त समझकर उसकी मृदु संशोधन करता हुआ मृदु चिकित्सा देता है तो क्या होगा, लघु व्याधि को भी जो गुरु व्याधि वो और बढ़ जाएगा। और लघु व्याधि को बड़ी हुई व्याधि समझकर अगर वो तीक्ष्ण संशोधन दे देगा तो रोगों को और क्षीण कर देगा, वो उनके जो धातु है, उनके जो दोष है उनको और विकृत कर देगा, ठीक है। तो अतः चिकित्सा में सफल होने के लिए गुरु और लघु व्याधि का ज्ञान होना बहुत अत्यंत आवश्यक है। इसीलिए हमें व्याधि रूपी सिद्धांत का हमें अध्ययन करना बहुत आवश्यक पड़ जाता है, ठीक है। उसके बाद प्रकृति समवेत और विकृति समवाय सिद्धांत के बारे में देखते हैं। तो इसका परिचय देते हुए इस सिद्धांत का भी वर्णन चरक संहिता के विमान स्थान में ही प्राप्त होता है। इसमें क्या बताया गया है, तो रस और दोषों के मेल दो प्रकार से होते हैं। जो रस है और दोष है उनका दो प्रकार से मेल होता है, एक प्रकृति के अनुसार गुण और दूसरा जो प्रकृति के अनुसार गुण का न हो। तो इस प्रकार से दो तरह से मिलते हैं। जैसे जब मिले हुए रस, जब मिले हुए रस क्या कर, जब मिले हुए रस या दोष प्राकृत गुणों को बिना दबाएं मिले तो वह मेल प्रकृति समवाय कहते हैं। तो जब मिले हुए रस और दोष प्राकृतिक गुणों को नहीं दबाते, मतलब विकृति उत्पन्न नहीं करते, तो वह प्रकृति समवाय कहलाते हैं। और जब मिले हुए रस या दोष प्रकृति गुणों को दबाकर मिले तो वह क्या होता है, मेल क्या होता है, विकृत विषम समवाय होता है। उससे क्या हो जाता है, विकृति उत्पन्न होती है, विकार उत्पन्न होते हैं, वो रोग का कारण होते हैं। तो मतलब बोलना चाहते हैं अगर हम रसों का आहार विहार या सेवन कर रहे हैं, अगर वो दोषों को दोषों के साथ प्राकृतिक गुणों के साथ मिले और दोषों के जो प्राकृतिक अवस्था उसको दबाए ना या फिर उसको विकृत ना करे तो वो प्रकृति समवाय कहलाता है। और साथ ही अगर वो, वो दोषों को प्रकृत जो दोषों के प्रकृत गुण है उसको दबाकर मिले या फिर उसको विकृत कर दे जिससे विकार या रोग उत्पन्न होने, तो उसे हम विकृत विषम समवाय कहते हैं। उसके बाद देखते हैं इसका अप्लाइड एस्पेक्ट क्या है। तो इसमें देखते हैं कि आम्रात या कमर कमरा के फल के प्रकृति सम के फल में प्रकृति सम समयक संयुक्त से मधुर गुण होता है, इसका वात पित्त नाशक प्रभाव होता है। मतलब इसमें क्या बोला है, जब अमृत मतलब कमरा के फल के का जब हम देखते हैं तो उसमें प्रकृति समन्वित होता है, जिसके कारण क्या होता है उसमें मधुर गुण दोनों में समान होते हैं और ये क्या करता है एक दूसरे के गुण को दबाता नहीं। इससे क्या होता है ये हमारे लिए लाभप्रद होता है और ये वात पित्त नाशक होता है। लेकिन वही हम जब देखते हैं वार्तक या फिर बैगन कटु तिक्त रसात्मक होता है, अतः उसे वात की वृद्धि अपेक्षित थी, परंतु विकृत विषम समवाय सहयोग होने से वात का शमन करता है, ठीक है। तो वैगन क्या है, कटु तिक्त रसात्मक होता है, लेकिन वो क्या है वात की वृद्धि अपेक्षित है उससे। तो हम क्या समझेंगे कि वात का क्षय हुआ है तो हम उससे वात वृद्धि अपेक्षित करके उसे खाएंगे, लेकिन पर वो विषम समवाय होने के कारण क्या करता है वात का शमन कर देता है, मतलब वात को और कम कर देता है। तो ये क्या हो गया विषम उसका समवेत हो गया, तो विकृति विषम समवाय हो गया, ठीक है।
तो इसके बाद देखते हैं कि रस और दोष के प्रभाव से क्या होता है, द्रव्य और विकार का निश्चय सर्वत्र द्रव्य और विकार में नहीं होता। तो जब रस और दोष के प्रभाव से क्या होता है, द्रव्य और विकार का निश्चय सर्वत्र द्रव्य और विकार में नहीं देखा जाता है। उसी के साथ साथ जो विकृति विषय समवेताना होता है उसमें विकृति रूप में मिले हुए जो तथा विषम रूप में मिले हुए होते हैं उसके कारण होता है। इसके बाद देखते हैं तो आगे बताया गया कि विकृति समवेत में जैसे तंडुलियक में विद्यमान मधुर, क्या है, तंडुलियक में विद्यमान मधुर रस स्वाभाविक रूप से स्नेह वृक्ष आदि गुणों को बढ़ाने वाला है, परंतु विकृत समवेत होने से तंडुली स्नेह वृक्ष आदि गुणों को नहीं बढ़ाता। ठीक है, तो हम क्या जैसे पिछले एग्जाम्पल में देखे तो उसी प्रकार से है कि तंडुली क्या होता है, मधुर रस होने से क्या होता है, वो स्नेह वृक्ष आदि गुणों को क्या होता है, बढ़ाने वाला होना चाहिए, लेकिन वो विकृति समवेत होने के कारण वो क्या करता है, स्नेह वृक्ष आदि को गुणों को बढ़ाता नहीं। और दूसरा विषम समवेत में देखते हैं, जैसे तिल में कसाय कटु और तिक्त रस होता है और मधुर रस होते हैं, लेकिन ये क्या रस अमात्रा में न मिले तो हो तो तिल में तिल भी पित्त कफ हर या दोष हो जाए, किंतु क्या है तिल क्या है पित्त कफ कारक होता है, मतलब उसे पित्त कफ हर होना चाहिए, मतलब इनका नाश करने की जगह वो उसका कारक बन जाता है। इस तरह से हम विषय समवेत देखते हैं, विषम समवेत। यहाँ पर रस कभी अपना कार्य कर रहे हैं और कभी नहीं कर रहे, अतः विषमता का अनुमान कर रहे हैं। मतलब रस क्या है, अपना काम कभी कर रहे हैं कभी नहीं कर रहे हैं, तो मतलब उसमें उनके कार्य में विकृति देखी जा रही है और प्रकृता देखी जा रही है, इसी कारण से इसे विषम समवेत कहा गया है। अब नाना मकान मतलब अनेक प्रमाण का होना विषम समवाय में हेतु होता है, मतलब अनेक प्रमाण का होना मतलब बहुत सारे प्रमाण होते हैं इसमें, जिसके कारण जो समवाय होता है वो विषम होता है। और उसके बाद एक दूसरे के गुणों से अपघातित होने से विषम समवाय होता है। अब क्या है, दो पदार्थ हम एक साथ खा रहे हैं तो दोनों पदार्थ के जो गुण है वो एक दूसरे के साथ अपघातित हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे से अफेक्टेड हो जाते हैं, इसी कारण से विषम समवाय होता है। जैसे दूध के साथ हम फल लेते हैं तो वो क्या है विषम विरुद्ध आहार हो जाता है, तो वो नहीं लेना चाहिए। दोनों क्या है शरीर के लिए हितकारक है, लेकिन साथ में लेने से वो शरीर के लिए अहितकारक हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद देखते हैं अनेष्ट विकल्पने, तो इसमें क्या है कल्पना भेद से द्रव्य के गुणों में बदलाव आ जाता है। यहाँ कल्पना से तात्पर्य है स्वरस क्वाथ कल्कादि से। ठीक है, तो कल्पना भेद से क्या है द्रव्य के गुणों में जब हम कल्पना करते हैं, जैसे अगर द्रव्य का हम स्वरस बनाते हैं, कल्क बना रहे हैं, फांट बना रहे हैं, तो जो विधि हम उपयोग करें तो उन विधि या फिर उन कल्पना के कारण उनके जो गुण है उसमें बदलाव आ जाता है, इस कारण से भी विषमता समवेत देखने को मिलता है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं सामान्य विशेष सिद्धांत, स्वभाव परमार्थ और पंचक, इन सबको बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस पूरे लेसन में मतलब जो पहला लेसन था आयु हमारा ayurved निरूपण तथा पदार्थ विज्ञान। उसमें सबसे पहले हमने पदार्थ शब्द के बारे में पढ़ा कि पदार्थ शब्द किससे, दो शब्दों से बना, पद और अर्थ, जिसका अर्थ ये होता है। फिर आयु के लक्षण पढ़े, ayurveda के लक्षण पढ़े, सिद्धांत क्या होता है, सिद्धांत के लक्षण, फिर सिद्धांत के भेद पढ़े, फिर उसके बाद परिचय ये सब पढ़े और सिद्धांत के फिर प्रकार पढ़े, पंचमहाभूतसिद्धान्त, त्रिदोषसिद्धान्त, षड् रस सिद्धान्त, धातुपोषण सिद्धांत और लास्ट में हमने पढ़े लोक पुरुष साम्य सिध्दांत और व्याधि रूपीय सिद्धांत। तो ये सारे सिद्धांत, इसी के साथ हमारा पहला चैप्टर खत्म होता है, पदार्थ विज्ञान एंड ayurveda निरूपण। इसके बाद हम दर्शन चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है।